नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं N K Concepts. तो दोस्तों, आपको अक्सर कंफ्यूजन होता होगा कि microwave और Oven में क्या डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले हम Oven की तरफ जाते हैं और Oven के बारे में जानने से पहले हमें इसकी हिस्ट्री के बारे में जानना होगा। Oven का आविष्कार 16वीं शताब्दी से भी पहले हो चुका था, यानी हम 400 से 500 साल पहले से ही हम Oven का यूज़ कर रहे हैं। उस समय इलेक्ट्रिसिटी तो होती नहीं थी, उसका आविष्कार तो काफ़ी बाद में हुआ है। तो उस टाइम जो Oven हम गर्म करते थे वो लकड़ी से करते थे या कोयले से करते थे। तो जो फ्यूल हम उसमें यूज़ करते थे, जैसे कि लकड़ी है तो बोल देंगे वुड फायर Oven, अगर कोयला यूज कर रहे हैं तो कोल फायर Oven. मतलब जो भी फ्यूल हम उसमें यूज करते थे वही वो Oven बन जाती थी। और Oven नॉर्मली स्टार्टिंग में हिस्ट्री में यूज होती है आपके खाना पकाने के लिए, जैसे कि ब्रेड बनाने के लिए, बिस्किट्स बनाने के लिए, केक्स और पेस्ट्री बनाने के लिए, या फिर पिज़्ज़ा बनाने के लिए। तो Oven इस तरीके से हमारी यूज होती स्टार्टिंग से ही आई है। ये कोई रिसेंट में कोई इन्वेंशन नहीं कि आप 10-20 सालों से ही आप, आपने नाम अभी रिसेंटली सुना होगा। अगर आप किसी बेकरी की शॉप पे जाएंगे और उसकी बेकरी से धुआं निकलते हुए आपको नजर आए तो आप ये समझ लेना या वुड फायर या कोल फायर Oven वो यूज कर रहा है। ये बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी है, मगर धीरे धीरे हम आगे बढ़ते गए। उसके बाद आविष्कार हुआ बिजली का। बिजली आने के बाद हम बिजली का यूज करने लगे हमारे फूड को गर्म करने के लिए, जिसको नाम दिया गया इलेक्ट्रिक फायर Oven या इलेक्ट्रिक Oven, यानी बिजली से चलने वाली Oven. इसमें क्या होता है दोस्तों, हीटिंग कॉइल्स होती हैं। आजकल आपने देखा होगा रूम हीटर्स जो होते हैं उसमें एक कॉइल होती है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें जो हीटिंग एलिमेंट गर्म होता है और गर्म होने के बाद क्या करता है, अपने सराउंडिंग की एयर को क्या करता है, गर्म करता है। तो इलेक्ट्रिक Oven में क्या होता है, ऐसा ही एक हीटिंग एलिमेंट होता है और साथ में एक फैन लगा होता है। वो फैन लगातार घूमता रहेगा, यानी जो कोयल आपकी हीट प्रोड्यूस कर रही है उसी जो हीट को, गर्मी को वो फैन आपके फूड तक पहुंचाता है। आपने हेयर ड्रायर देखा होगा, इसमें भी कोयल लगी होती है, फैन लग, लगी होती है, मगर उसको Oven नहीं बोल सकते क्योंकि वो खाना पकाने के लिए यूज वो नहीं हो रही है। तो ये तो थी इलेक्ट्रिक Oven. अब बात करते हैं microwave की। Microwave एक रेडिए एक तरह की रेडिएशन है जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, यानी बिजली की हेल्प से हम ये रेडिएशन हम प्रोड्यूस करते हैं। और जो डिवाइस इसको प्रोड्यूस करता है उसको बोलते हैं मैग्नेट्रॉन। और मैग्नेट्रॉन जैसे ये रेडिएशन हमारे जो Oven है, हमारे जो microwave है उसके चैम्बर में छोड़ता है, तो क्या करता है, वो रेडिएशन हमारे फूड पे जाके टकराती हैं और जैसे ही फूड पे जाके टकराएंगी उसके जो फूड के पार्टिकल है वो वाइब्रेट होना स्टार्ट हो जाएंगे। उस वाइब्रेशन से क्या होता है दोस्तों, बहुत सारी हीट प्रोड्यूस होती है और हमारा खाना गर्म हो जाता है। और आपने नोटिस किया होगा हमारी आजकल की जो microwave लेटेस्ट आ रही हैं उसके इनर सरफेस काफ़ी चमकीला होता है। उसे चमकीला इसलिए बनाया जाता है कि जब मैग्नेट्रॉन वो रेडिएशन, microwave रेडिएशन छोड़ता है तो वो टकरा कर सारी उसी के अंदर घूमती रहें, इधर उधर ना जाएं, मतलब सारी की सारी आपके फूड में चली जाएं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे फूड को गर्म करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी तो यूज हुई है, मगर उस इलेक्ट्रिसिटी को पहले हमने microwave में कन्वर्ट किया और वो microwave जाकर हमारे फूड से टकराई और हमारा खाना गर्म हुआ, इसलिए इसको बोल देते हैं microwave Oven. यानी microwave आजकल की जो लेटेस्ट microwave है ये भी Oven का ही एक पार्ट है। Oven एक वाइडर टर्म है, microwave उसका एक छोटा सा हिस्सा है। Oven का पर्पस है खाने को गर्म करना और आजकल की microwave भी वही कर रही है, मगर टेक्नोलॉजी के फर्क हो गया है। अगर सिंपल हीटिंग एलिमेंट से गर्म कर रहे हो उसे इलेक्ट्रिक Oven बोल देंगे, अगर microwave से गर्म कर रहे हैं तो उसे microwave Oven बोल देंगे। है हर कोई चीज़ Oven ही, इससे बाहर कुछ भी नहीं है। तो बात करते हैं आजकल जो इलेक्ट्रिकल एलिमेंट से जो गर्म करते हैं हम खाने को, उसको नॉर्मली लोग Oven ही नाम दे देते हैं, उसको microwave नहीं बोलते हैं। तो उस Oven में और जो आजकल की microwave Oven में क्या डिफरेंस है? तो सबसे पहला डिफरेंस ये होता है कि टेक्नोलॉजी का, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ। उसके अलावा नॉर्मल आपकी जो Oven होगी इलेक्ट्रिकल एलिमेंट वाली, उसमें रोटेशन के लिए खाना आपका घूमेगा नहीं, रोटेशन के लिए कोई पार्ट नहीं दिया होगा, सीधा खाने को चैम्बर में रखो और थोड़ी देर के बाद आप खाना गर्म निकाल सकते हैं। मगर जो microwave होती है उसमें एक हमारा खाना लगातार रोटेट होता रहता है। उसका दोस्तों पर्पस ये होता है क्योंकि जो माइक्रोवेव्स होती हैं टकराकर हमारे फूड तक आती हैं और वो घूमने से क्या होता है कि सारे खाने में इवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ माइक्रोवेव्स होता है, यानी सारे खाने को बराबर क्वांटिटी में माइक्रोवेव्स मिलती हैं ताकि वो चारों तरफ से एक जैसा गर्म हो, ऐसा ना हो कि किसी पॉइंट पर तो ज़्यादा microwave आ रही है और किसी पॉइंट पर कम आ रही हैं। और माइक्रोवेव्स में, microwave Oven में आपको कोई फ़ैन नहीं मिलेगा, जबकि आपकी इलेक्ट्रिक Oven है उसमें आपको एक फ़ैन देखने को मिलेगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक Oven में जो खाना गर्म होता है गर्म हवा की वजह से होता है, जबकि microwave Oven है उसमें आपको एयर की ज़रूरत ही नहीं है, जो रेडिएशन है वो बिना एयर के भी ट्रांसमिट आपके खाने में हो सकती है, तो वहाँ पर फ़ैन की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। Microwave Oven में बहुत सारी सेटिंग्स अवेलेबल होती हैं, अलग-अलग खाने के लिए अलग-अलग टाइमर दिया होता है, अलग-अलग सेटिंग्स होती हैं। मगर नॉर्मली आपकी जो इलेक्ट्रिक फायर Oven होती है उसमें कोई सेटिंग ज़्यादा अवेलेबल होती नहीं है। हाँ, उसमें आप टेम्परेचर सेट कर देते हैं क्योंकि उसमें एक थर्मोस्टेट दिया हुआ है। जैसे आपकी प्रेस होती है ना, उसमें आप अलग-अलग कपड़े के लिए अलग-अलग आपका टेम्परेचर सेट होता है और एकदम कट से आवाज़ आएगी, एक्चुअल में वो थर्मोस्टेट की आवाज़ होती है। तो इस तरह का थर्मोस्टेट गिवन होता है जिसमें आप टेम्परेचर सेट कर सकते कर सकते हैं, मगर उसके अलावा कोई ज़्यादा सेटिंग आपको दी हुई नहीं होती है। Microwave Oven में आप मेटेलिक बर्तन नहीं रख सकते हैं, क्योंकि मेटेलिक बर्तन आप रखेंगे तो microwave आएंगे, उस मेटेलिक बर्तन से टकराकर वापस हो जाएंगी, यानी आपका खाना जल्दी से गर्म नहीं होगा।
मगर इसमें आप प्लास्टिक यूज कर सकते हैं, मगर हर तरीके का प्लास्टिक आपको यूज नहीं करना है microwave Oven में, क्योंकि कुछ प्लास्टिक ऐसे होते हैं कि microwave टकराने से, खाना गर्म होने से वो हार्मफुल केमिकल रिलीज करती हैं। तो microwave के लिए अलग से प्लास्टिक आते हैं, प्लास्टिक के बर्तन आते हैं जिन पे ऑलरेडी स्टैम्प दिया होता है कि आप ये microwave में यूज कर सकते हैं, microwave सेफ हैं ये। उसके अलावा बात करूं मैं इलेक्ट्रिक Oven की, उसमें आप मेटेलिक बर्तन बड़े ही आराम से यूज कर सकते हैं, अच्छा है, कोई इशू नहीं होगा, मगर उसमें आपको प्लास्टिक यूज नहीं करना है, क्योंकि उसमें जो हीटिंग एलिमेंट है डायरेक्ट हवा से आपकी हीटिंग कर रहा है और उस प्लास्टिक को ख़राब कर सकता है, आपके खाने में हार्मफुल केमिकल को रिलीज करवा सकता है। तो आपको नॉर्मल जो आपकी इलेक्ट्रिक Oven है उसमें आपको प्लास्टिक का बर्तन यूज़ नहीं करना है, आप मेटेलिक यूज़ कर सकते हैं, सिरामिक यूज़ कर सकते हैं। सिरामिक तो आप Oven में, microwave Oven में भी यूज़ कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक Oven में भी यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई इशू नहीं होगा। नॉर्मली microwave Oven छोटे साइज़ की होती हैं क्योंकि इसमें ना तो कोई फ़ैन होता है ना हीटिंग एलिमेंट होता है, सिंपल एक मैग्नेट्रॉन होता है। उसके अलावा इलेक्ट्रिक जो Oven होती हैं उसमें आपका फ़ैन भी देना होगा, हीटिंग एलिमेंट भी देना होगा, तो उसमें कंपोनेंट्स थोड़े ज़्यादा होते हैं, थोड़े बड़े होते हैं। तो नॉर्मली कंपेयर किए जाए microwave Oven से, इलेक्ट्रिक Oven का साइज हमेशा थोड़ा सा बड़ा होता है। Microwave Oven का पर्पस है खाने को गर्म करना, यानी उस खाने को गर्म करना, चाय बना ली, कॉफ़ी बना ली या किसी चीज़ को थोड़ा सा हीटअप कर लिया, तो ये बेकरी पर्पस के लिए और ग्रिलिंग पर्पस के लिए आप यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसमें प्रॉपर तरीके से बेकिंग नहीं होगी, केक नहीं बनेगा ठीक से। मगर वही चीज़ अगर आप जाएं उसमें इलेक्ट्रिक Oven में, वहाँ पर आप ये चीज़ें थोड़ी कर सकते हैं। तो बात करते हैं कि आपने देखा होगा कि आजकल घरों में जो microwave होती हैं भाई, उसमें तो केक भी बनता है, पेस्ट्री भी बनती है, आप अगर आप कोई बेकिंग करना चाहें, ग्रिलिंग करना चाहें, सब कुछ होता है। तो जैसा कि मैंने बताया कि microwave में ये नहीं हो सकता, मगर आजकल की microwave में होता है ये। तो दोस्तों आजकल की जो microwave मार्केट में आ रही हैं उसको बोलते हैं कन्वेक्शन टाइप microwave, यानी उसमें microwave टेक्नोलॉजी तो है ही, साथ में हीटिंग कॉइल भी उसमें गिवन होती है टॉप में, और साथ में एक फैन भी लगा होता है। तो उसमें अलग-अलग मोड्स गिवन होते हैं, वो एक कंबाइन तरीके से बना दी है। यानी आप कन्वेक्शन टाइप microwave यूज करते हैं तो वो ऑल इन वन हो जाती है। उसके अलावा बहुत सारी microwave मार्केट में अवेलेबल हैं, अगर आप चाहते हैं मैं उन पे भी वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें और कमेंट करें कमेंट बॉक्स में अगर आप चाहते हैं मैं उस पर भी वीडियो बनाऊं। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।